हलो तब मेरा नाम याद है मैं कौन सी मैम हूँ नेहा मैम येस वेलकम यू अल चले पहले आप मुझे ये बताईए आपने जो कविता मैंने पहले कराई थी वो याद करी थी गुन गुन आई थी ममा के साथ हाँ दादी के साथ हाँ चले तो वो कविता किसके बारे में थी दो चुए जो मूटे थे और ये पिल्ली मोसी की थी और आज जो हम कविता गुन गुनाएंगे वो एक कौन करती ऐसे चीडिया चीडिया के बारे में है इस कविता को भी हम गुल घेरे में बैठके गुन गुनाएंगे जिसके सुनकर आप बहुत आनंदत महसूस करेंगे मुझे भी आपको कविता सुनाना बहुत मज़ा आता है तो चलिए गुल घेरे में बैठते हैं और इस कविता को अपने किताब बुक ओफ सॉंग्स राइम्स एंड स्टोरीज में से याद करेंगे तो हमारी कविता का नाम है आजा चिडिया कैसे खड़ते हैं? चूँ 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 कितनी सुनदर चिडिया हैं वाव तो चलिए कविता गुन गुनाए मेरे साथ मेरे पीछे पीछे बोलेंगे और जैसे मैम करेंगी वैसे करेंगे ठीक है? तो चलिए आजा चिडिया आजा री बोले आजा चिडिया आजा री ऐसे बुलाते हैं ना किसी को और ऐसे बुलाने से हर कोई आता है तो चिडिया भी आएगी चलिए कोशिश करें आजा चिडिया आजारी चिडिया क्या खाती है? दाना है ना? चुग चुग दाना खाजारी मीठा गाना गाजारी मीथा गाना गाजारी आजा चीडिया आजारी दो लाइने आपको याद हुई? चली अब चीडिया ने सुनी हमारी आवास और क्या बोली? आती हूँ मैं आती हूँ चुक चुक गाना खाती हूँ अब गाना कैसे सुनाती है? चुचु गाना गाती हूँ जट उपर उड़ जाती हूँ चली दुबारा बोली आजा चीडिया आजारी चुक चुक दाना खाती हूँ मीठा दाना गा जारी आजा चीडिया आजारी तो कैसी लगी मेरी कवीता? इस कवीता को आपने ममा की साथ रोज दोराना है और उसको याद करके अपनी दादी मा को सुनाना है अच्छी लगी तो चलिए मेरे साथ ताली बजाएं मैं फिर लोटूंगी सुन्दर कवीताओं के साथ कहानियों के साथ तब तक के लिए टेक केर बाबाई लव यू